आज मैं आपके सामने शेयर करने जा रही हूँ सुपर सॉफ्ट एकदम नरम दही भल्ले की रेसिपी। यदि आप इस तरह से दही भल्ले बनाएंगे तो आपके दही भल्ले भी हमेशा एकदम नरम बनकर तैयार होंगे। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ रीना, आप सभी का स्वागत है Reena's kitchen में। दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सबके फेवरेट super soft dahi bhalle की रेसिपी सभी टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। दही बड़े बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो प्रकार की दालें ली हैं। यहाँ पे मैंने एक कप उड़द दाल ली है बिना छिलके वाली, और यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप मूंग दाल ली है, ये भी मैंने बिना छिलके वाली ली है। आप चाहें तो ये दही बड़े केवल उड़द दाल से ही बना सकते हैं, लेकिन मूंग दाल से इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। सबसे पहले हम दोनों दालों को अलग-अलग बाउल में निकाल लेंगे। आप चाहे तो इन्हें एक साथ भी निकाल सकते हैं। दालों को हमें अच्छी तरह से दो या तीन पानी से धो लेना है। दोस्तों, उड़द दाल को धोते समय हम इसे बहुत रगड़ रगड़ के नहीं धोएंगे, बस हमें इसे हल्के हाथों से दो या तीन पानी से धो लेना है। मूंग की दाल को भी हमें अच्छी तरह से धो लेना है। दोनों दालों का पानी छानने के बाद हम इनमें पानी डालकर इन्हें पूरी रात भीगने के लिए छोड़ देंगे। आप चाहे तो पाँच से छः घंटे भी इन्हें भिगो सकते हैं, लेकिन पूरी रात भिगोने से इनका रिजल्ट बहुत ही बढ़िया आता है। यहाँ पर आपको उड़द दाल के ऊपर थोड़े से बबल्स दिखाई दे रहे होंगे। दोनों दालें हमारी बढ़िया तरीके से फूल चुकी हैं। अब हमें दोनों दालों को मिक्सचर में डालकर पीसकर इसका बारीक पेस्ट बना लेना है। दोस्तों, अभी दाल में मैं पानी नहीं डाल रही हूँ, यदि हमको ज़रूरत लगेगी हम उसके अकॉर्डिंग पानी डालेंगे। आप चाहे तो दोनों दालों को अलग-अलग भी पीस सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर दाल थोड़ी सी खड़ी रह गई है। अब मैं इसमें पानी डालूंगी। यहाँ पर मैंने थोड़े से उड़द दाल के पानी को बचा लिया था, वही पानी मैं इसमें डालूंगी। दालों को पीसने के लिए केवल मैंने ऊपर से एक्स्ट्रा पाँच से छः चम्मच ही पानी डाला है। आप देख सकते हैं यहाँ पर दालों को पीसकर मैंने इसका एकदम स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। अब इन दाल के पेस्ट को मैं एक बड़ी सी थाली में निकाल लूँगी। दालों को थाली में निकालने के बाद अब हमें इन्हें फेंटना है। हमें दालों को एक ही दिशा में फेंट लेना है लगभग दो मिनट के लिए। जब हम दालों को इस तरह से फेंटेंगे तो आप देखेंगे आपकी दाल एकदम फ्लफ़ी हो जाएगी। बस आप समझ लीजिए आपको दालों को इतना ही फेंटना है। मैंने दो मिनट के लिए दाल को बढ़िया तरीके से फेंट लिया है। आप देख सकते हैं दाल एकदम क्रीमी और फ्लफ़ी दिखाई दे रही है। अब हम थोड़ी सी दाल को हाथ में लेके टेस्ट करेंगे कि अच्छे से फेंटी है कि नहीं। दाल को हम थोड़ा सा पानी में डालेंगे।
पानी में डालने के बाद आप देख सकते हैं कि दाल ऊपर की ओर तैर रही है। इसका मतलब हमारी दाल बहुत बढ़िया तरीके से फिट चुकी है। दही बड़े बनाने से पहले हम एक बाउल में पानी ले लेंगे। अब हमें उसमें नमक डालना है। यहाँ पर मैं एक बड़ा चम्मच नमक डाल रही हूँ। हमें एकदम नॉर्मल पानी लेना है और हमें उसमें नमक के अलावा अभी कुछ भी नहीं डालना है। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और पानी को हमें साइड में रख देना है। वड़े बनाने के लिए हमें अपने हाथों को अच्छी तरह से पहले गीला कर लेना है। जब हम इस तरह से हाथों को गीला करके वड़े बनाएंगे तो दाल हाथों में चिपकेगी नहीं और वड़े भी बहुत ही आसानी से बन जाएंगे। दोस्तों, उड़द दाल की इस पेस्ट में अभी मैंने नमक नहीं डाला है। आप अपने अकॉर्डिंग छोटे या बड़े वड़े बना लीजिए। तेल हमारा अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब हम सारे बड़ों को इसमें डाल देंगे, जितने बड़े एक बार में आ जाएंगे। अब यहाँ पर हमें इसे पलटते हुए बढ़िया तरीके से हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। यहाँ पे हमें गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखना है। हाई फ्लेम में हमें वड़ों को कभी फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। वड़ों को पलटते हुए हमें बढ़िया तरीके से फ्राई कर लेना है। यहाँ पर वड़े अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं और इनमें बहुत बढ़िया कलर भी आ चुका है। अब मैं वड़ों को निकाल कर इन्हें तुरंत ही हमने जो नमक वाला पानी बनाकर रखा था उसमें मैं डाल दूंगी। इसी तरह से हमें सभी वड़े को नमक वाले पानी में डाल देना है। पाँच से दस मिनट में ही वड़े आपके बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे। आप देख सकते हैं दस मिनट के बाद यहाँ पर सभी वड़े पानी में अच्छी तरह से फूल चुके हैं और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट वड़े बनकर तैयार हो चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं अंदर से भी अच्छी तरह से फूल चुके हैं। अब हमें सभी वड़ों में से पानी को निकाल लेना है। पानी को निकालने के बाद हम इन्हें एक अलग से प्लेट में रख लेंगे। दोस्तों, दही बड़े के वड़े बनाते समय हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमें नमक को कभी भी दाल के पेस्ट में नहीं डालना है, हमेशा पानी में ही नमक डालेंगे। यहाँ पर मैंने सभी वड़ों में से पानी को निकाल दिया है। दोस्तों, दही वड़े का असली फ्लेवर दही में होता है, तो हमें दही को सबसे पहले अच्छी तरह से फेंट लेना है। यहाँ पर मैंने एक कप दही लिया है। आप चाहें तो दही को मलमल के कपड़े से छान भी सकते हैं, लेकिन इस तरह से फेंटने में भी आपका दही एकदम स्मूथ हो जाएगा। अब मैं इसमें एक बड़ा चम्मच शक्कर डालूंगी। शक्कर से दही बड़े के दही का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। अब यहाँ पर मैंने आधा चम्मच नमक डाला है। आधा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर डालेंगे। सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। दोस्तों, शक्कर से दही वड़े का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। यदि आप शक्कर खाना पसंद नहीं करते तो आप इसमें शक्कर मत डालिए, आप केवल नमक डालकर ही दही को तैयार कर लीजिए। दोस्तों, यहाँ पर आप चाहें तो शक्कर को पीस कर तब उसे डाल दीजिए। आप देख सकते हैं यहाँ दही वड़े का दही बनकर तैयार है।
दही बड़े को सर्व करने के लिए सबसे पहले हम बड़ों को एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसके ऊपर हमें दही को डालना है। हमने जो दही बनाकर रखा था इसके ऊपर से हम डाल देंगे। आपको कितना दही डालना है आप अपने अकॉर्डिंग दही डाल दीजिए। दही डालने के बाद अब इसमें मैं इमली और खजूर की खट्टी मीठी चटनी डालूँगी। दोस्तों, इमली और खजूर की चटनी कैसे बनाते हैं इसका वीडियो भी मैंने डाला है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे उसकी लिंक डाल दूँगी, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने हरे धनिया की चटनी बनाई है, उसे भी हम ऊपर से डाल देंगे। ऊपर से थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, भुना हुआ जीरा डालेंगे और थोड़ा सा काला नमक डालेंगे। तो लीजिए, super soft, थोड़े से खट्टे, थोड़े मीठे, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस दही भल्ले बनकर तैयार हैं। इस होली आप भी इन्हें ज़रूर बनाइए और आपको वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।